वेलकम फ्रेंड्स, आपका target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक रोजगार समाचार 27 अगस्त, यूपी लेखपाल परीक्षा पेपर लीक, नौ की तलाश और आरआरबी थर्ड फेज की नई नोटिस जारी हो गई है। पाँच साल में हर घर में एक नौकरी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा। 21 विश्वविद्यालय फर्जी घोषित और uppsc news, video news and अग्नि भर्ती न्यूज, इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग जानेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। जी हाँ, सबसे पहले ये महत्वपूर्ण खबर की तरफ बढ़ते हैं, वो है लेखपाल भर्ती को लेकर के। लेखपाल भर्ती नकल कराने को लेकर नौ फरार हैं। लेखपाल भर्ती परीक्षा के दौरान नकल कराने के आरोप में अब तक पाँच स्कूलों के प्रबंधक एवं एक प्रिंसिपल की पुलिस जेल भेज चुकी है। फर्जीवाड़े में सिर्फ एसटीएफ ने ही नौ लोगों को वांटेड किया है। इसकी तलाश में लखनऊ एसटीएफ ने प्रयागराज में कैंप किया हुआ है। कई और स्कूलों के प्रबंधक एसटीएफ के रडार पर हैं, उनकी तलाश जारी है। एक ही परिवार के चार लोग बने आरोपी। इकतीस जुलाई को हुई हुई लेखपाल भर्ती परीक्षा के दौरान सॉल्वर गैंग की मदद से करेली के चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज में नैनी के चार अन्य कॉलेजों में नकल कराने की बात सामने आई। प्रिंसिपल पुलिस ने प्रिंसिपल और उसके बेटे समेत चार लोगों को भेजा जेल। इधर लखनऊ एसटीएफ ने छापेमारी कर यमुना पार के चार स्कूल प्रबंधकों को गिरफ्तार किया, जिसमें जय बाबू, अनिल पांडे, पुनीत, शशि प्रकाश समेत आठ को जेल भेजा है। इसके बाद चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज के प्रबंधक कसान की गिरफ्तारी हुई। इस केस में पड़े पकड़े गए आरोपियों के बयान और साक्ष्यों के आधार पर पुलिस ने नौ आरोपियों को वांछित किया है। इसमें से एक आरोपी चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल का पति आफ्ताब है आफ्ताब है। इस परिवार के चार लोग नकल में आरोपी बनाए गए हैं। चर्चा है कि गिरफ्तारी और पूछताछ के लिए टीम गई थी, लेकिन पता चला कि बुजुर्ग बीमार है तो टीम लौट आई। ये ये नौ लोग हैं जिनकी तलाश है। इनकी तलाश है अमित कटियार कानपुर, पंकज श्रीवास्तव प्रयागराज, विजय सिंह भदोही, महेंद्र प्रताप सिंह प्रयागराज, अतुल सिंह भदोही और आशुतोष प्रयागराज, राधेश्याम पांडे भदोही और आफ्ताब और राकेश अज्ञात। ये कहाँ का है? ये अज्ञात है। नकल माफिया राकेट से जुड़े प्रबंधक भाइयों के भी तार जुड़े हैं इससे। करेली के चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज के प्रबंधक कसान ने उगले राज, राकेट के सरगना जयबाबू जरिए अभ्यर्थियों को कराई थी नकल। सात दलालों के भी नाम सामने आए हैं। नैनी के पकड़े गए नकल माफिया राकेट के तार करेली जयबाबू, ये सभी चीज़ें मतलब बताई गई। नकल राकेट के मामले के दो अभियुक्तों की जमानत भी खारिज कर दी गई है। और बैंक पर चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज में बैठे एक अभ्यर्थी को इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से नकल कराई गई थी। इसके लिए उसे लाख रुपए भी दिए गए थे।
यह भी बताया गया कि अभ्यर्थी के पास कराने का ठेका रैकेट के लिए पेपर सॉल्व कराने का काम करने वाले अमित कटियार ने लिया था। गौरतलब है कि, कि, कि कसान ने अपने भाई, मां और कर्मचारियों संग मिलकर चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज में एक महिला अभ्यर्थी की चिट से नकल कराई थी। इस मामले में भी वह वांछित था। वहीं यह शख्स अब भी राज बना हुआ है कि सीसीटीवी फुटेज में महिला अभ्यर्थी को आंसर की लिखी चिट देते हुए नजर आया है। फिलहाल बहुत ढंग से, बहुत सुनियोजित तरीके से डिवाइस चिट के माध्यम से, अन्य माध्यम से लेखपाल भर्ती का बंटाधार कर दिया और इसमें प्रबंधकों का बहुत खेला रहा और जो नकल माफिया गैंग है उनका सबका खेला रहा। अगली महत्वपूर्ण खबर है वो है आरआरबी नोट, आरआरबी को लेकर के। आरआरबी ने थर्ड फेज़ की नोटिस जारी कर दी है। थर्ड फेज़ का एग्ज़ाम कब से होगा देख लीजिए। CBT above CEN will be held in multiple phase. Now it is informed that the third phase of the exam phase third in scheduled by आठ नौ दो हज़ार बाईस, यानी आठ सितंबर, आठ सितंबर से आप लोगों के एग्ज़ाम उन्नीस सितंबर तक चलेंगे। Subject to the prevailing condition and government guidelines issued from the time to time in view the handling of the COVID nineteen pandemic. आप लोगों के शेड्यूल और तीस तारीख तक आप लोगों को पता चला। यहाँ देख लीजिए, the link for viewing the exam city date will be made live live latest and nine nineteen nineteen hour thirty thirty July thirty August and link for downloading the travelling authority S C S T candidate will be made live latest by four यानी दो बजे एक नौ दो हज़ार बाईस on the official website R R B. मतलब तीस तारीख को आपको एग्जाम सिटी पता चल जाएगी कहाँ आपका सेंटर है और अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। फिलहाल शेड्यूल जारी हो गया थर्ड फेज़ का। rrb group d की परीक्षा चल रही है। तो अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है पाँच साल में हर परिवार को एक नौकरी देगी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संबोधित करके कहा। पाँच साल में हर परिवार को एक को नौकरी देंगे। हापुड़ में आठ हज़ार आठ सौ दस करोड़ की दो सौ चौहत्तर परियोजनाओं का लोकार्पण संन्यास शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पाँच साल में प्रदेश के हर परिवार के एक युवा को नौकरी अथवा रोजगार मिलेगा। जिले में शुक्रवार को आठ सौ दस करोड़ के दो सौ चौहत्तर परियोजनाओं के लोकार्पण व संन्यास के लिए शिलान्यास के लिए पहुंचे योगी ने यह घोषणा की। सीएम योगी ने पद्धति विद्यालयों के मैदान में आयोजित जनसभा में कहा, दिल्ली से हापुड़ और मेरठ की दूरी अब तक अब कम हो गई है। जेवर, जेवर में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से लाखों युवाओं को रोजगार मिला। उन्होंने कहा कि स्वामी विवेकानंद तकनीकी सक्षमता योजना के दो करोड़ युवाओं को टैबलेट दिए गए हैं और सीएम योगी शनिवार को बुलंदशहर और गाजियाबाद में रहेंगे। तो फिलहाल पाँच साल में हर एक परिवार को एक नौकरी देंगे, मुख्यमंत्री ने कहा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है ugc को लेकर के। इक्कीस विश्वविद्यालयों को ugc ने फर्जी घोषित किया है। इक्कीस विश्वविद्यालयों को ugc ने फर्जी घोषित किया है।
जो फर्जी चल रहे थे। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने शुक्रवार को 21 आयोगों विश्वविद्यालयों को, सॉरी आयोगों ने विश्वविद्यालय यूजीसी ने 21 विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया है। यूजीसी ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी ने शुक्रवार को 21 विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया। इसमें अधिकांश दिल्ली और यूपी के हैं, यूपी के चार और अधिकांश दिल्ली के हैं। यूजीसी के सचिव रजनीश जैन ने कहा है कि ये विश्वविद्यालय किसी प्रकार की कोई डिग्री नहीं दे सकते। यूजीसी द्वारा फर्जी विश्वविद्यालयों के बारे में जारी सार्वजनिक सूचना में यह भी कहा है कि छात्रों एवं जनसाधारण को सूचित किया जाता है कि देश के विभिन्न भागों में 21 गैर मान्यता प्राप्त संस्थान कार्यरत हैं जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अधिनियम 1956 का उल्लंघन कर रहे हैं। तो 21 विश्वविद्यालय फर्जी हैं, आप लोग इसको अच्छे से जान लीजिए, वहाँ से कोई डिग्री, डिप्लोमा या किसी प्रकार की कोई शैक्षणिक प्रमाण पत्र ना लें। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो M B A M C A की प्रवेश पर प्रवेश परीक्षा को लेकर के। M B A M C A की प्रवेश परीक्षा आज है। मुक्त विश्वविद्यालय 12 जिलों में होगी। अभ्यर्थी वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं अपना प्रवेश पत्र। जी हाँ, और ये यूपी ट्रिपल एस सी की न्यूज़ है। 9 सितंबर तक दिव्यांगता प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा सामान्य विशेष चयन परीक्षा 2021 प्रदेश के पाँच जिलों में 19 मई 2022 को आयोजित की गई थी। नवीन शासनादेश के तहत दिव्यांगों की उपश्रेणी के संबंध में निर्धारित प्रारूप एवं पता पर्ची आयोग की वेबसाइट पर 2 सितंबर तक उपलब्ध रहेगी। अभ्यर्थी वेबसाइट पर परीक्षा के नाम पर क्लिक करके पश्चात वांछित सूचनाएं अंकित कर उक्त प्रपत्र में पता पता पर्ची डाउनलोड कर अपने दिव्यांगता से संबंधित श्रेणी का प्रमाण पत्र उस एक लिफाफे में रखकर प्रत्येक दशा में 9 सितंबर तक स्पीड पोस्ट व व्यक्तिगत रूप से आयोग के गेट संख्या तीन में स्थित डाक अनुभव के काउंटर पर अवश्य जमा उपलब्ध करा दें। नियत तिथि के बाद वांछित अभिलेख स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अगली महत्वपूर्ण सूचना है कि भर्ती दौड़ में चार अभ्यर्थियों की हालत बिगड़ गई, एक की मौत भी हो गई। जी हाँ, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F की आरक्षक अग्नि की भर्ती के लिए शुक्रवार को सुबह दौड़ हुई। चार अभ्यर्थियों की हालत बिगड़ गई। सभी को दिबियापुर सी एच सी में भर्ती कराया गया, जहां गौतम बुद्ध नगर निवासी एक अभ्यर्थी के डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया और मृत घोषित कर दिया। गेल पाता स्थित सी I S F इकाई में सुबह आठ बजे पहली दौड़ शुरू हुई। यह दौड़ पाँच किलोमीटर की होती है। इसमें पचहत्तर अभ्यर्थी शामिल होते हैं। इसमें दौड़ने दौड़ते समय ही तीन अभ्यर्थी घायल हो गए। मौके पर मौजूद स्वास्थ्यकर्मी ने उन्हें प्राथमिक उपचार दिया। दूसरी दौड़ में पचहत्तर अभ्यर्थी दौड़े, मगर डेढ़ से दो किलोमीटर के बीच में चार अभ्यर्थियों की हालत बिगड़ गई। वे बेहोश होकर गिर पड़े। पीछे चल रहे सुरक्षाकर्मी चारों को मौके पर मौजूद एम्बुलेंस से दिव्यपुर सीएचसी लाए और सीएचसी अधीक्षक डॉक्टर विजय आनंद और चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अजय ने गौतम बुद्ध नगर के दनकौर रामपुर खादर निवासी गौरव को मृत घोषित कर दिया। और ये ये है वीडियो को लेकर के एक जब ट्रिपल एस सी अनिवार्य अर्हता नहीं तो नियुक्ति से इनकार क्यों? ये इलाहाबाद हाईकोर्ट में कहा कि सरकार अपनी बात से मुकर नहीं सकती। सरकार ने कोर्ट में कहा कि ग्राम पंचायत अधिकारी पद के लिए ट्रिपल सी, ग्राम पंचायत अधिकारी पद के लिए यहाँ देख लीजिए कि ट्रिपल सी प्रमाण पत्र की अर्हता अनिवार्य अर्हता नहीं थी, तो फिर चयनित अभ्यर्थी को इस आधार पर नियुक्ति देने से इनकार नहीं किया जा सकता कि याची ट्रिपल एस सी की योग्यता नहीं रखता है। कोर्ट ने आयुक्त ग्राम विकास विभाग की ओर से याची की नियुक्ति की मांग अस्वीकार करने को अवैध करार देते हुए रद्द कर दिया और दो हफ्ते के भीतर याची को नियुक्ति प्रदान करने का निर्देश दिया है। इतना ही नहीं, याची के पक्ष में कोर्ट का फैसला होने के बाद नियुक्ति न करने पर दोबारा हाईकोर्ट आने को विवश करने के लिए दस हजार रुपये जुर्माना भी लगाया है। यह आदेश न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी ने सोनभद्र की खुशबू कुमारी गुप्ता को याचिका को स्वीकार करते हुए किया। मामला मामले में याची उत्तर प्रदेश राजस्व सेवा चयन आयोग की ग्राम विकास अधिकारी भर्ती परीक्षा भर्ती 2016 की लिखित एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल घोषित हुई, किंतु यह वह कह, यह कहते हुए उसे साक्षात्कार में नहीं बुलाया गया कि वह ट्रिपल सी की अर्हता नहीं रखती। इसके खिलाफ याचिका खारिज कर इसके खिलाफ याचिका खारिज हो गई तो विशेष अपील दाखिल की गई थी। तो ये रही सुबह की मॉर्निंग अपडेट जो विभिन्न समाचार पत्रों पे छाई हुई और छाई हुई हैं और रोजगार रोजगार की तलाश करने वाले और विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रही। चैनल पर नए हो तो एक बार फिर से मैं आग्रह करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।